हेलो फ्रेंट्स आपका मेरी यूट्टीब चैनल में स्वागे थे आज इम बात कहेंगे सीए में कोस्ट के इंटर्मड ग्रूप 1 में से कोस्ट अकाउंटिक मोडियल में से माटियल कोस्ट के चेप्टर के अंदर से कि यह मारे फ्रेंटक रिक्वेस्ट कासे ऐंएम विडियो बिनाए हुआ है ऊ चालिये इलस्टेशन नमबर 20 कैसे सोल करते हैं वो देख लेते हैं इसके अंदर हमको यूक्यू फाइंड आउट करना का है टोटल कोस्ट फाइंड आउट करने का हैं सब क्लायर 1500 यूनिट्स भी 5% डिसकाउंट भी प्रोवाड करता है तो यह हमको एकसेप्ट करना चाहिए या नहीं प्रका बेस्ट करना चाहिए भी हमको फाइंड आउट करना है मिनिमिमों मैक्ज़म लेवल फीसके तो चलिए चीज़ें कैसे फाइंड आउट करने वह देख लेते हैं तो इसके लिए हम सिबसे पहले सिपने आउट करेंगे तो इसके लिए आपको एन्यूलिस ज़्व टी दिया हुआ है 100 ट्यूब्स एंड हमारे पास येर के अंदर 52 विक्स आते हैं तो इससे हम मुटिकलाइ करेंगे तो 100 इंट फिप्टी टू करेंगे तो हमको एन्यूल इसे जो प्टिब्स मिल जाएगा 5200 ट्यूब्स एंड ओडरिंग को समको क्वेशन में दिया हुआ है 100 रू पेज तो चलिए इस साही चीज़े हम यो क्यों के फॉर्मुला के अंदर पूट कर देते हैं तो टू इंटू फिप्टी टू हंड्रीड इंटू हंड्रीड इंटू हंड्रीड बाइन इसका हम को स्क्वार रूट निकालेंगे तो हमको यो क्यों मिल जाएगा 102 यूनिट्स अब हम बात करेंगे कि यह हमारी पास एक ओफर है सब्क्लायर की कि फिप्टीन हंड्रीड यूनिट्स सब्क्लाय करते हैं तो हम वह हमको 5% डिसकाउंट प्रोइड करता है तो यह ओफर हमको एक्सेप्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए तो चलिए इसके लिए हमको ट पॉट्यल कोस्ट फाइंड आउट करने पड़ेगे तो टोटल कोस्ट के सबसेपहले फ़रोला पूट करतेते हैं कि एन्यूल डिमांड इंटु प्राइस क्लस एन्यूल डिमांड डिवाड़ बाई योक्यू इंटु ओरिंग कोस्ट तो हमारी पास एन्यूल डिमांड है 5200 यॉनिट्स इसको मौल्ड़िकलाएकश मिल जाएगए करेंगे इसका अंदर हम एड करेंगे इघर हमारे पास है से 1500 युनिट्स के इंदर हम मल्टि क्लाइ करेंगे ओर ईडल कोस्ठ भी वह समय पास है और हम एक अ कस के बात करें तो हमा पास हो क्रिक हैемся स्कॉय टूजब करेंगे टू से एंद मल्टिक्लाइक करेंगे करेंगे के अमारे पास है 95 रुपीज मिलेगा जो हमाई पास प्राइस है 475 उसका हम 20 परसन करेंगे तो हमको करी कोश मल जाएगी 95 रुपीज इस साई चीजों को हम सोल करेंगे तो हमको मिलेगा 24 लेक 70,000 क्लस ओडरिंग कोश्ट आएगी 346.67 सेवन रुपीज इन केरिंग कोश्ट का टूटल आएगा 71,250 चलि इस साई चीजों को एड करेंगे तो हमको 1500 रुपीज पे कितनी टूटल कोश्ट आएगी वो मिल जाएगा हमारा फिगर आएगा 25 लेक 41,596.67 रुपीज अब हमाई पास जो पहले वाला था हमने जो यू की फाइंड आउट किया था 102 यूनिट साय था तो वहाँ पे हमारी टूटल को स्कितनी आती है वो भी हम फाइंड आउट कर लेते है तो हमाई पास टूटल कोश्ट के फॉरोला पूट करते है इसके अंदर हम साही चीज़ों को पूट करते है तो एन्यूल डिमाड है हमारे पास 5200 यूनिट्स प्राइस हमारे पास 500 रूपीज अब हम ओडरिंग कोश्ट के बात करें तो ए हमारे पास 5200 यूनिट्स है यो क्यों हमने जो प्राइस के टूटल आएगा तो हमारे पास प्राइस के टूटल आएगा 26 लेक्स एंड ओडरिंग कोश्ट का टूटल आएगा 5000 98.03 रूपीज एंड करिंग कोश्ट का टूटल आएगा 5100 रूपीज एंड इन तिनों को एड करेंगे तो हमको 102 एकोनोमिक ओडर क्वान्टिटिटल पे कितने टूटल कोश्ट आएगी वो मिल जाएगा 26 लेक्स 10198.03 रूपीज तो इस दो दोनों अलग-अलग ओडरीन कोश्ट पे हमने टोटल कोश्ट फाइंड आउट की है 1500 यूनिट्स पे एंड वन जिरो टू यूनिट्स पे तो यहां पे हम देख सकते हैं कि हमाई पास जो सप्लायर ओफर करता है 5% डिस्काउंट पे 1500 यूनिट्स सब्क्लाय पे तो यह हमाई जो टोटल कोश्ट आए है वह कम है तो यह है 25 लेक 41,596.67 रूपीज तो यह से हम कह सकते हैं कि वह सप्लायर के ओफर हमको एक्सेप्ट करने चाहिए क्योंकि इससे हमाई कोश्ट टोटल कोश्ट काम हाती है अब हम question के अंदर हमको दूसरा भी पुछा हुआ है कि हमको reward level find out करना है minimum level find out करना है maximum level find out करना है तो चलिए सबसे पहले हम reward level कैसा find out करें हो दिख लेते तो इसकलिए हमारे पास formula maximum consumption into maximum reward period तो हमको question में हमारे पास है maximum usage 200 units इसको multiply करेंगे maximum reward period से जो हमारे पास question में late time to supply दिया हो इसके अंदर six to eight weeks दिया हो तो six आएगा हमारा minimum and eight weeks आएगा हमारा maximum reward period तो हमको maximum reward period लेना है तो हम यहाँ पर eight weeks लेंगे तो 200 into eight करेंगे तो हमको reward level मिल जाएगा 1600 units अब हम आगे बात करेंगे minimum level of stock कैसा find out करें तो उसके formula reward level minus normal usage into average reward period तो हमने reward level find out किया है उसका answer था 1600 units इसमें सब्सक्राइब करेंगे normal usage वह भी question में है 100 tubes इसको मेंट करेंगे average reward period से तो हमाँ पास जो lead time to supply था उसके अदर six to eight weeks थे तो उसकी average निकालेंगे six class eight divided by two तो हमको seven weeks मिल जाएगा यह हमारी average reward period आएगी तो हम 1600 units में से 100 less के एंगे seven से multiply करेंगे तो हमको minimum level of stock मिल जाएगा 900 units अब हम आगे बात करेंगे maximum level of stock के तो इसके फारूल काया reward reward quantity minus कायांगे minimum usage into minimum reward period तो हमाँ पास है reward लेवल जो हमने सबसे पहले find out कियादा वो है 1600 units इसके अंधर हम एड करेंगे reward quantities का मितलिक है कि हमको EUQ पूट करना है जो हमने question में find out कियादा वो था one zero units तो इड करेंगे इसमें से हम less करेंगे minimum usage to question में दिया हुआ है 50 units इसको multiply करेंगे minimum rewarder periods है वो हमारे पास है six weeks तो इसको हम स्वाल करेंगे तो हमको maximum level of stock मिल जाएगा 1402 units तो हम इस प्रकार से लेश्टेशन नमबर 20 स्वाल कर सकते हैं इन मैं assume करते हूँ कि हमारे friends के queries soul हो चुके होंगे तो आप इस प्रकार से आपको यह फिल भी कुछ भी इसके अंदर डाउट लगे तो मुझे comment box के अंदर पुछने ना बुलें मेरी चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जरू करें थे चैनल कि अदो एक लगे प्रूछ लगेशन झाल के अभी तो में कि अंदर ना बॉडें़ एक अंदर एकूंद्रेशन नहीं चैनल चैनल को आफ तो आफ प्रूब। झाल झाल